जय हिंद, जय भारत। मैं उत्तर प्रदेश लखनऊ से लेके पूरी उत्तर प्रदेश जवानों को आग्रह करना चाहता हूँ और समझाना भी चाहता हूँ, अच्छी रास्ता भी दिखाते रहे, दिखाना चाहता हूँ कि आपके साथ अत्याचार पर अत्याचार हो रहा है इन homeguard अधिकारियों के द्वारा, फिर भी आप अपना मुख नहीं खोलते हैं, जबान नहीं खोलते हैं, तो ये महाभारत में भगवान श्री कृष्ण ने कहा है गीता में कि जिसके साथ अन्याय होता हो उस एक बर्दाश्त, जैसे भगवान कृष्ण को शिवपाल ने सौ गालियां दिया था, सौ गालियों के बाद उन्होंने चक्र धारण किया, उनका अंत किया। तो मैं यही कहना चाहता हूँ, आपको सौ नहीं, ये हजार तक अन्याय कर चुके हैं, हजारों को पर कर चुके हैं, और फिर भी अन्याय पर अन्याय आपके साथ हो रहा और उसको बर्दाश्त अगर कर रहे हैं तो महाकायर और पाप के सारा दोष, सारा पाप आप भोगी बनेंगे। वो किसके अपने पर सह लिया, लेकिन आपके साथ आपका परिवार जुड़ा है, आपके बच्चे जुड़े हैं, जो इस पे आपकी आय पर वो सब निर्भर हैं। अगर उनका अनहित होता है तो आपका जीना धिक्कार है। अरे सच्चा काम और सच्चाई के सामने लड़के तो देखिए, इन लुटेरों को, इन भ्रष्टाचारियों को झुकना होगा, अन्याय खत्म होगा। और जब तक आप लोग अपनी जबान को नहीं खोलेंगे तब तक ये मानने वाले दुशासन लोग, homeguard के अधिकारी मानने वाले नहीं हैं, क्योंकि भ्रष्टाचार का इस सरकार में वही का सम्मान हो रहा। जितना जो भ्रष्टाचार, जितना जो लूट ले, उसका बोलबाला है और उसका सम्मान दिया जा रहा है। चाहे सरकार के अधिकारी हों, चाहे सरकार हो, उसको उतना तहजीब दी जाती है, उतना स्थान दिया जाता है, उतनी ऊंची कुर्सी दी जाती है। तो ये सब देखने इस सरकार में देखिए आ रहा है और सरकार फिर भी नहीं चेत रही है। पता नहीं ये हमारे homeguard के नए मंत्री जी आए हैं, अभी तक homeguard के लिए एक शब्द नहीं बोले।
तो ये बहुत निंदनीय है। और साथ देखिए क्या हो रहा हमारे होमगार्डों के साथ, यानी सीधा सीधा न्याय का अन्याय हो रहा है, अत्याचार हो रहा है। homeguard की एक बेबसी का पूरी तरीके से फायदा उठा रहे। ये homeguard हैं रामदत्त शर्मा। ये 21 ग्यारह इक्कीस को बंगला बाजार पर इनकी यातायात में ड्यूटी चलती ट्रैफिक लगी थी। इनका रेजिमेंटल अड़तीस पैंतालीस है। तो वहाँ पर अमर उजाला के संपादक महोदय जी ताड़ में थे। कोई राहगीर रास्ता भूल रहा था, वो डायरी निकाल पूछ रहा था पता, वो वहाँ आके पता बता दिया और डायरी दिखाया, उसमें दिखा दिया कि पैसा ले रहे थे। और वो समाचार पत्रों में देख करके हमारे महान अच्छे एक कर्मठ, एक ईमानदार कर्ण जैसे हमारे कमांडेंट अतुल कुमार जी उसको तत्काल ड्यूटी परेड से प्रबंधित कर दिया। ये कहाँ का न्याय है? ये किस विभाग में, ये क्या पढ़ के आए हैं? इनको क्या कानून कायदा मालूम है कि बगैर जांच के, बगैर दोषी को उसको कैसे सस्पेंड कर दिया, कैसे ड्यूटी प्रबंधित कर दी गई, जांच हुई नहीं। और ट्रैफिक लाइन से कोई अधिकारी इनको शिकायत तक का लिखित लिखित रूप नहीं दिया, तो इनका कौन सा अधिकार क्षेत्र है कि इन्होंने उसको ड्यूटी पर से वंचित कर दिया। उसके परिवार इसी आय पर डिपेंड है, इसी परिवार, इनका बच्चे पढ़ाई लिखाई जो भी है, इनका रामदत्त शर्मा जी का डिपेंड है। ये बहुत गलत। तो कब सोचोगे, एक भाई के ऊपर तुम्हारे पड़ रहा, दूसरा भाई उसकी तरफ देखना नहीं चाहता, तो कल तुम भी इसी इसी रास्ते में इससे गुजरना होगा। आज उसके साथ तो कल तुम्हारे साथ। इसकी आवाज़ क्यों नहीं उठाई जाती है? मैं पूरे प्रदेश के ट्रैफिक हो, चाहे 112 हो, चाहे सुरक्षा व्यवस्था हो, चाहे चाहे थानों पे आपके साथ अन्याय पुलिस भी कर रही और साथ में ये विभागीय के बैठे हैं, ये चेक नहीं करने जाते किस स्थिति में मेरा जवान है, कहाँ है, कैसे है, लेकिन ये अत्ता जरूर दिमाग लगाए रहते हैं ये कहाँ से इनको मिल जाए जो इनके खिलाफ तुरंत लिखा पढ़ी बगैर जांच के कर दी जाए। ये क्या सही है? बगैर जांच के, बगैर दोषी मानते ठहरा नहीं ठहरा, और उसको किस आधार पर कमांडेंट अतुल जी, अतुल कुमार सिंह, जिला कमांडेंट लखनऊ उसको ड्यूटी परेड से वंचित किया। मैं जवाब चाहता हूँ इनसे और साथ में मंडली कमांडेंट महोदय जी से चाहता हूँ, डीजी महोदय जी से चाहता हूँ, प्रमुख सचिव और इस सरकार से मैं मांगता हूँ, ये अन्याय पर अन्याय हो रहा, ऐसा अत्याचार छोटे तबके कर्मचारियों पर शायद अंग्रेजों के ज़माने में ने ऐसा नहीं हुआ था जो इस सरकार में देखने को मिल रहा है। तो यही अधिकारी, यही कर्मचारी इसमें homeguard के वैतनिक ये लेके डूब जाएंगे सरकार को, उनकी माननीय मुख्यमंत्री जी की साख को बदनाम कर रहे हैं, उनके पर कीचड़ उछाला जा रहा, उन्हीं के थाली में खा रहे हैं और उन्हीं की थाली में छेद कर रहे हैं। और ऐसे ही अधिकारी और इसमें कर्मचारी बिल्कुल सरकार की बिल्कुल छप डाउन कर दिया। यही कारण है कि आज पूरे प्रदेश में हाहाकार मचा है भ्रष्टाचार से की वजह से। जो जितना पा रहा वो अपनी जगह पर बैठ उतना ऐचे ले रहा, और अगर साच और सब कुछ साबुत होते हुए सरकार और बड़े अधिकारी सरकार के बैठे कोई किसी प्रकार का संज्ञान नहीं लिया जा लिया जा रहा। इस पे छोटे तबके कर्मचारी मारे जा रहे हैं, तबाह हो रहे हैं, परेशान हैं और उनके घरों में चूल्हा जलने की नौबत धीरे धीरे खत्म हो रही, भूखे रहने की नौबत आ गई है। तो ये कहाँ का न्याय है? मैं अतुल कुमार, जिला कमांडेंट लखनऊ से। तो जैसे वो रामदत्त शर्मा के पेपर में संज्ञान लिया, ऐसे मेरी ये खबर जा रही, इस पे संज्ञान लेते हुए जिला कमांडेंट अतुल कुमार को तुरंत जवाब लिया जाए और इनको टर्मिनेट किया किया जाए। मैं मांग, ये प्रदेश अध्यक्ष मांग करता है, प्रदेश एसोसिएशन मांग करती है, अगर निकलता है पेपर में इनको परमानेंट कर दिया जाए तो क्यों नहीं उसका संज्ञान पेपर में सिर्फ दे करके लेते हैं। देखते हैं ऑर्डर आ जाए, हाई कोर्ट से आ जाए और सरकार देती है, लेकिन सरकार ये राज्य सरकारें मानती नहीं, फिर सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ता है, कोर्ट की शरण लेना पड़ता है, कानून का सहारा लेना पड़ता है, तब जाके ये मानते हैं। तो ये तो चट इनकी पट इनकी दोनों, तो ये ज़्यादा ज़्यादा दिन अत्याचार किसी चला नहीं। पाप का घड़ा जब फूटता है तो फिर बचता कुछ नहीं है। जैसे रावण राज किया था, अत्याचार पे अत्याचार किया और उसका जैसा हुआ कि एक दिन उस घर में, उस परिवार में चिराग रखने वाला कोई नहीं मिला। ये अंतर्यात्मा, ये आत्मा जो अंतरात्मा बोल रही, इतनी कुष्ठ थक चुकी, इतने परेशान हो, तब ये आवाज़ें निकल रही। ये आवाज़ें कहती हुई निकलेंगी तो इन अधिकारियों को जल के राख हो जाएँगे। और हमारे भाई इतने हैं कि आज एसोसिएशन हर तरीके से इनका दुख दर्द बांटने के लिए हर समय खड़ी रहती है। हमारे जैसे लोग वो नहीं हैं जो सुप्रीम कोर्ट में ले, ले जा चंदे का धंधा बना अपना फायदा कर लिया और जवानों का हुआ तो भाड़ वो तो गए थे हेडक्वार्टर के कहने पर कि सुप्रीम कोर्ट से गलत आदेश हो जाएगा तो लखनऊ में जो पड़ी है पचपन अस्सी दो हजार इक्कीस जो वेतन कम मिला है, वेतन वो दिया नहीं, चतुर्थ श्रेणी दिया पुलिस कांस्टेबल ने, उसमें लगा देंगे तो ये खारिज। लेकिन नहीं, सच्चाई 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 से आज कोई जीता नहीं, ना उसको झुका सका ना उससे जीत सका। तो ये इसको साथ दे रहा। और तो अभी तो नहीं दिखाई पड़ रहा है पूरे प्रदेश में इस तरीके से तुमको गुमराह करके तुम्हारे साथ धोखा ये तथाकथित प्रदेश अध्यक्ष मुकेश और गौड़ हरदोई और चंद शेषमणि यादव जौनपुर, लाल बहादुर पाठक वो धमकी दे दे, यानी दो दो तीन तीन हजार रुपया तसीला, और वो तो चार करोड़ मांग रहे थे शेषमणि, और दो दो तीन तीन हजार हरदोई का वो जो उपाध्यक्ष तथाकथित अपने उपाध्यक्ष कहता तथाकथित तो, तो वो तो दो दो तीन तीन हजार रुपया लिया जवानों से, जिसको कानून नहीं मालूम, एक्ट नहीं मालूम, संविधान नहीं मालूम, ऐसे कठपुतली बना हमारे जवानों को घुमा रहे हैं और वो मजा कर रहे हैं, और ये सब रात दिन करते हुए अपने बच्चों का सही तरीके से परवरिश नहीं कर पा रहे हैं homeguard जवान। तो जवानों से मेरा कहना है, अपना पैसा है, बताना रास्ता सही और करना और सोचना आपका है, ये दोष किसी का नहीं तुम्हारा होगा। ऐसे लोगों के कठपुतली बन के कब तक खेलते रहोगे, कब तक इनका तुम सम्मान करते रहोगे? ऐसे सम्मान लायक नहीं है, ऐसे ये बेइज्जत करने लायक हैं, ऐसे ही अब अभियान चलना चाहिए। ये रोग आप बढ़ा रहे हैं, ये मैं ख़त्म करने की कोशिश कर रहा हूँ, आप उस रोग को बढ़ावा दे रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट से लें खारिज करा के हाई कोर्ट इलाहाबाद जाए, कंटेम्प्ट कोर्ट तुरंत खारिज हो, हो जाएगा। तो अब आगे ऐसी गलती आइंदा भविष्य में नहीं होनी चाहिए, मेरा यही कहना। और जहाँ पे काम हम सच्चा काम करता हूँ तो काम हमारे में तन थोड़ी देरी है, लेकिन मजबूत करके आपको देंगे। आज को आपको डीए मिल रहा, फिर लग तीन परसेंट इकतीस परसेंट हो गया। और इस तरह क्या आपने सोचा था क्या कभी वेतन सोचा था? क्या कभी एरियर सोचा था? क्या भर्ती रोकने का सोचा था? यदि मैं वो तैयार हो जाऊँ तो काल सरकार और डिपार्ट भर्ती कर लेगी और तुम्हारे 25 साल पुराने दिन आ जाएँगे। तो आप लोग अब भी नहीं सोच रहे कौन काम कर रहा, कौन लूट रहा, खाली गुमराह करके। तुम लोग कौन सा टॉनिक है दे दें, कौन सा अन्न खाते हो जो तुम्हारे लोगों का अकल नहीं सोचने बैठने। आज आजम जी की दो बेटियों की शादी है, वही इस एसोसिएशन के जन्मदाता हैं जो आज मिल रहा। हम लोग तो उसमें पानी खाद डाल बड़ा किया, फल देने लगा, लेकिन हम भी उस उस पेड़ का फल नहीं जानते और वो अगला आदमी इस दुनिया में नहीं रहा। तो का उस दुनिया उस लड़कियों की शादी है तो का उनके लिए आप नहीं कुछ सहयोग कर सकते हैं? ये बड़ी और उन दलालों को दे दिया हजारों हजारों, और वो बेचारा आज इस दुनिया में नहीं, अनाथ है जिसको वो उनकी लड़की तो मेरी लड़की है, ये समझ के उनका सहयोग करिए। जहाँ इतना कर डाला, आज मैं कई बार इस पे बोला, लेकिन कोई नहीं काने में रेंग रही। बड़ी शर्म की बात है यार, कल तुम नहीं साथ दोगे तो तुम्हारा कौन साथ देगा? तो मैं यही बात कहता हूँ, ये रामदत्त को जो कमांडेंट गलत तरीके टर्मिनेट किया है, ये है उनका ये उनको। तो आप लोग क्या इसी तरीके से सहते रहेंगे? क्या अपनी आवाज़ नहीं खोलेंगे? अरे आवाज़ नहीं खोलते हैं तो एसोसिएशन का साथ सहयोग तो दो। देखो मैं क्या करता हूँ इनको बिल्कुल। और तुम्हारा बीस साल बीस हजार के ऊपर हो गया, अभी मास्टर रोल चल रहा है। इस मास्टर रोल में बहुत बड़ा लूट खसोट है, इसको ख़त्म कराने के लिए आप पर आप लोग आगे नहीं आते। अरे मेरी बात को तो जानो, समझो, विचार करो, कब सोचोगे आप? तुम्हारे साथ अन्याय अन्याय। सीधा मेरा कहना है, अब वो स्थिति कि सीधा पैसा काउंट में जाए, ये मास्टर रोल समाप्त हो, ये एसोसिएशन मांग करती है। और इस जवान सर रामदत्त शर्मा के साथ गलत हुआ है, तत्काल इसको बहाल किया जाए, और नहीं तो इसको हम ऊंचे स्तर पर जरूर ले जाएंगे। और इनके काले कारनामे जितने हैं अतुल कुमार जी के, एक एक खोल दूंगा। और अभी एरियर का जो बचा है, बहुत बड़ा इसमें लूट खसोट हुई है। यही लखनऊ नहीं, पूरे उत्तर प्रदेश में ऐसा हुआ है। बहुत ऊंचे स्तर पर लूट खसोट एरियर में किया गया है वेतन के स्टाफ के द्वारा। तो मेरा यही कहना है, संभल जाओ अभी तो अच्छा है, और न, नहीं, नहीं तो कहीं के नहीं बचोगे। कल वो आएगा समय कि तुम्हारी आधी आधा पैसा घर ले जा पाओगे, बाकी ये सब नोच खा जाएंगे। ये ताके बैठे हैं, टिंडी हैं ये, टिंडी एक होती है जिस उड़ के जिस पेड़ पर बैठ जाएगी, पाँच मिनट के बाद एक पत्ती नहीं बचेगी। वैसे homeguard के बीओ इंस्पेक्टर कमांडेंट और सरकार तक बैठे ये अधिकारी टिंडी की टिंडी हैं, टिंडी की प्रजात हैं ये। तो संभल जाओ, लड़ने की शक्ति रखो, सच्चाई से लड़ने की, टकराने की दम रखो, जिगर होना चाहिए। सब कुछ आपका है, आपको प्राप्त हो, होगा। आप सोचने का विचार मैं ज़्यादा ना बोल के इन्हीं बातों के साथ आप विचार करते हुए हमें रिप्लाई दें, सभी साथ सहयोग हो दें। हर महीने की पंद्रह तारीख बैठक इसीलिए करता हूं कि आप लोग लिखित रूप से दीजिए, आप आपके ज़िले में कौन क्या कर रहा, मैं देखो क्या करता हूं। साथ सहयोग नहीं कुछ आ सकते हो, कह सकते हो, जबान नहीं खोल सकते हो, तो फिर साथ तो सहयोग दो। ये विचार करने योग्य है बात। जय हिंद, जय भारत। प्रदेश अध्यक्ष रामेंद्र कुमार यादव, उत्तर प्रदेश, लखनऊ। जय जवान, जय किसान।